दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि waheeda rehman जी के पति kamaljit Singh साहब के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, waheeda rehman जी के जो पति थे उनका नाम था kamaljit Singh. तो हिंदी cinema में वो बतौर एक हीरो, एक actor उन्होंने काम किया, वो आए इस इंडस्ट्री में। वैसे तो वो एक बड़े बिजनेसमैन थे, लेकिन शौक़ जो होता है किसी भी चीज़ का, ख़ास करके फिल्म की लाइन का, वो इंसान का शायद एक बहुत ही अहम ज़िंदगी का एक हिस्सा बन जाता है। तो kamaljit Singh के बारे में आज थोड़ी आपको जानकारी देंगे हम दोस्तों। kamaljit Singh का उनका जो नाम था shashi rekhi था दोस्तों। तो उन्होंने कुछ हिंदी फिल्मों में काम किया है और ऐसे गाने भी हैं कुछ आए हुए उनके ऊपर जो फिल्माए गए थे, कई फेमस गीत उनके ऊपर फिल्माए गए थे दोस्तों। यदि बात करें तो सबसे पहले जो उनकी एक फिल्म आई थी जो जिसमें इंट्रोड्यूस किया गया था उनको, सन 1956 में mr lambu फिल्म आई थी दोस्तों। उसके बाद Kismet Ka Khel आई थी 1956 में ही Kismet Ka Khel फिल्म आई थी। Zamana 1957 में आई थी। उसी वर्ष एक और फिल्म आई थी Kitna Badal Gaya Insaan दोस्तों। Mr India 1961 में एक फिल्म आई थी, उसमें भी उन्होंने काम किया था। और फिर Son of India 1962 में फिल्म आई थी, काफ़ी मशहूर फिल्म रही थी, काफ़ी चर्चित फिल्म रही थी, खूब चली थी Son of India. 1962 में Sher Khan फिल्म में भी उन्होंने काम किया था। फिर Vidyapati 1964 में आई, उसी वर्ष एक और फिल्म आई थी shagoon. जी हाँ दोस्तों, ये वो फिल्म थी जिसमें उनका ख़ास एक लगाव था उस फिल्म के साथ और बड़ी ही अच्छी खासी फिल्म ने कमाई भी की थी, उसके गाने भी बड़े सुपर डुपर हिट रहे थे दोस्तों। इसकी विशेषता अभी इस पूरी जो लिस्ट है उसके बाद आपको दोस्तों बताएंगे। Qawwali Ki Raat 1964 में फिल्म आई थी उनकी। Veer Ghatotkach 1970 में आई थी। 1988 में काफ़ी अरसे के बाद Tamacha फिल्म में वो नज़र आए थे। 1992 में जो आखिरी फिल्म में वो नज़र आए थे वो फिल्म थी Heer Ranjha दोस्तों। तो waheeda rehman जी के साथ कैसे उनका हुआ आ, आ, आपस में उनका इंटरेक्शन, या कह लीजिए कि उनका मेल जोल कैसे हुआ, ये इसके बारे में थोड़ी आपको जो हमारे पास जानकारी है वो बताते हैं। Shagoon फिल्म जो थी सन 1964 में दोस्तों रिलीज़ हुई थी, डायरेक्टेड थे नज़र साहब ने डायरेक्ट किया था। इसमें waheeda rehman फीमेल मेन लीड के ऊपर थी और kamaljit साहब भी इस फिल्म के मेन हीरो थे। नासिर हुसैन थे, अचला सचदेव इसमें थी, निवेदिता थी, उसके बाद चांद उस्मानी थी और नाना पलसीकर ने इस फिल्म में दोस्तों काम किया था। महबूब स्टूडियो में यह फिल्म शूट हुई थी और जो आउटडोर शूटिंग थी फिल्म की, आजकल का उत्तराखंड जो है नैनीताल में इस फिल्म को शूट किया गया था दोस्तों। और इसका जो संगीत था बेहद ही खूबसूरत संगीत था, खयाम साहब का इसमें संगीत था, साहिर साहब ने इसके गीत लिखे थे। पर्वतों के पेड़ों पर शाम का सवेरा हो, दोस्तों रफ़ी साहब और सुमन कल्याणपुर की आवाज़ में ये गीत था। तुम अपना रंजो गम मुझे दे दो, जगजीत कौर की आवाज़ में था दोस्तों ये गीत। और एक और था गोरी ससुराल चली, ये भी जगजीत कौर का ही गाया हुआ गीत था। अब हुआ क्या कि इस फिल्म की जब शूटिंग चल रही थी तो वहीदा जी और kamaljeet ये दोनों आप बड़े करीब आ गए थे और उन्होंने इसी फिल्म के बाद फिर जब डिसाइड किया कि हम लोग क्यों ना शादी कर लें, लेकिन काफ़ी अरसे के बाद फिर इन्होंने आपस में दोनों ने शादी कर ली थी। इनके दो बच्चे हैं और आजकल तो इनकी जो डेथ है kamaljeet साहब की, वो सन 2000 में इनकी डेथ हो गई थी। 21 नवंबर सन 2000 में इनकी जो सो डेथ हो गई थी। तो ये तो था kamaljeet Singh के ऊपर एक छोटा सा वीडियो, एक जानकारी थी। waheeda rehman जी के जो पति थे kamaljit Singh। दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।